रसुया संगपने तीन सूत्रिय मांगू पर रड़ा हुआ है संगपने तीन सूत्रिय मांगू कुले का दभीते 42 दिन से अंदोलन रथ है उन्होंने नैशनल हाईवे 30 को जाम करने के लिए हजारों की संख्या में मंदी से पैदल नारेबाजी करती हुए अब बुड़ा चौक पहुंच जहाँ पुलिस से बरकेट्स और भारी संख्या में पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया था अलग कि पुलिस कर्मियों ने अटाली रसुया संग को आगी जाने से रूप दिया रसुया संग के प्रमुखों का कहना है लगतार हम लोग 42 दिनों से अंदोलन पड़टे हुए हैं लेकिन सरकार के कोई भी नुमाइंदे हमसे बात्षीत करने अब तक नहीं पहुचे हैं लगतार अलग अलग तरीके से अंदोलन को रूप दे रहे हैं कभी शेहर में रेलिया की जा रही हैं तो कभी चक्का जाम करने की कोशिश कर रहे हैं बावजूद इसके अभी तक कोई भी जन प्रतनिती हमसे मिलने हमारे हाल जानने के लिए नहीं पहुचा है 2018 के चुनाव में कॉंग्रेस ने अपने घुशना पत्र में ये कहा था कि हमारी सरकार आने के बाद सभी को नियमती करन के साथ कलेक्टर दर दिया जाएगा चार साल के बाद भी हमारी मागे पूरी नहीं हो रही है यही तो दुख की बाद है जब कांग्रेस का सरकार नहीं था तो हम लोग 76 दिन हर्दाल में बैठे थे उस समय सारे आधेक्ज, विधायक, सांसर जो भी कांग्रेस पार्टी का नेता है हमारे मंच में आए और हम लोग को यही वादा किये थे कि हमारा जब सरकार आएगा तो आप लोग को कलक्टर दर्देंगे बुल के लिखित कागज में भी दिये थे लेकिन आज दुख की बात है अभी तक हम लोग आज 42 दिन होने जा रहा है लेकिन हमारे पास कोई मन